जो नाजरीन हमें कॉल कर रहे थे ब्रेक के दुरान वो हमें कॉल कर सकते हैं अब उनकी कॉल को शामल किया जाएगा इनशा ऑच अराब से गफ्तगू की जाएगी और अब तक बहुत सेरहासल गफ्तगू की हमारे नाजरीन ने, हमारे कॉलर्स ने और ये जो बात चल निकली है ये जो सलसला चल निकला है किस तरहां से ने सादश्य की जा रही है मुसलमानों के खिलाफ हमेशा से ओती आई थी लूभा है नहीं महाजनों का सामना रहा है तू आप क्या करें गाते हैं आली भागात है क्या है इनका हल वही है हल वही है पुरान ने दो हुकम दी है ना तस्किया नफस का रसूल लह को अलिए वालियों को पेगंबरों को माबूस क्यों करता रहा है लोगों का तस्किया कराएं अगर एक तस्किया शुदा तो बादे होगा दो खुदी यतियात करेगा कालर को शामे थिंडे करें हैं अलेकुम हलाएकम आपके निताफ़। आपकारता है वो ने दोर के ने महाल इस पर बात की जाए तीज्यमुर्ण मामरा है लेकर नभी आपके ब्रेक पार जाने से तरे अधित किला नाकवी साहब असलामबाद से बात कर रहे थे मैं बड़ा खुशनसीब हूँ कि मेरे पास लुगत की तीन कताबें मुझूद हैं माशाला बहुत सामत और एक नातक एक फिरोज लुगत है एक मुगतरा कूमी जबान की अर्दु लुगत है और सबसे बड़ी बात जो लुगत मेरे पास मुझूद है वो सेद हामद नकवी स्लामबाद का फॉन नंबर है अल्हमद लल्ह हमें ये सादत में यसर है कि जब भी जूट पड़ती है उनसे किसी लफ़ की असला ले रहे थे हैं पूछ रहते हैं उनकी महर्मानी है कि वो हमेशा मुस्ताइद रहते हैं बावजूद अपनी नजर की कमजोरी के और इसके बावजूद वो जब भी उन्हें जहमत दी जाती है उसे बावशी कुबर करते हैं यह भी ने ज़ूर का निया महाद है कि हमें पड़किस्मती से हम ने अर्दू ना एले जबान से पड़ी ना अंग्रेजी हमने आक्सफोर्ड की एकसेंट में पड़ी हम जावनों तरफ की इधर के रहे ना होगते हैं सीखते रहे हैं तो इसलिए यह भी एक निया महाद है जलत अला हो गए हैं और आज हम बड़ी बड़े तड़ले से उन अलफाज को तराते जा रहे हैं जहां कहीं भी तसही हो जाए उसके बहुत आमियत है और जहां भी मौका मिले जब भी जब किसी की चीज़ की इसला की जूरूट पड़े तो कर लेना चाहिए और इसके इसके करना जाए जाए ने उनका शुकर गजार हो कि उन्होंने आकर ये खुद भी आफर की हैं और हम भी उन्हें जब जहमत देते हैं वो अपनी हमत के मताबक वो हमारे लिए मामलाद को आल असान कर दे रहते हैं अल्द आल्ला उने तवीक दे जिन्दगी ग्रायत परमाए और का साया हम पर है और हम उन्हें से तपादा कर दे रहें जो हम आयाद दे कि नौशक लिए में जी कार कालों को शामल करेंगे असलाम अलेकूं वहमत अल्यकूं रहादिया तुल्यक्त आलेकूं जी वालेकूं सलाम मुअमर असाज जमी से बात कर रहा हूं जनाब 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 पुशान दिये फिनमाईए बात जाएगी पुराने दोर में जब अंग्रेज की अकूमत थी तो दुनिया के गरीब आदमी की इज़त महफूसी क्योंकि अंग्रेज के वुज़रा उन्डे नहीं पालते थे अब नए दोर में मेले अंग्रेज हुकमरान बनकर पुराने कनून के तहट तिकाह का चुरी कर रहे हैं जूट बोल रहे हैं और अवाम का कतल आम कर रहे हैं जो निया माध है ना जिस कानून के तहट हमारे मलक में लोग रुकमरान बनते है ना जन्मॉरियत में कानून जो हैं सब के लिए बराबर होते हैं उके झी खुदा होता है बहर हुआ श्यक्रिया इसलेख एक हम एक कॉल की शामिल करेंगे असलाम अलेखं वर्हमत अलेखंड लिए असलाम अलेखं वर्हमत ल लो यह आपकी आवास हम तक नहीं आ रही है आप दोबारा से कोशिश कर लेजिए क्योंकि कॉल एक्सेप्ट हुई भी है और हम सुन नहीं सकते हैं आपको तो यह सारी बाते से जो हो रही है पहली ही आपकी इस बात पे आते हैं इसका जब आप गुरान ने शुरू में ही दे दिया हो उससे बच जाएगा तो इन तमाम हमलों से रुख जाएगा इन हमलों से कौन लोग नहीं बचते हैं जो इन चीज़ की रियायत नहीं करते हैं जो इन चीज़ों से आ रही हैं जो सुनते तो हैं वो कहते हैं क्या हो गया चलो कभी कभी फना चीज का इस्तेमाल कुछ नहीं होता, कुछ नहीं, कुछ होता नहीं है, कोई आपके सर के उपर कुछ सिंग निकल आएगा, या एक हाथ छोटा, एक बड़ा नहीं हो जाएगा, होता क्यों नहीं है, यही तो होता है, क्या अकल में फुतूर आ जाता है, आपकी सोच में, आपके अकल में, शौर में, आपके नजरियात में फर्ख पड़ आता है, यह होता है, कॉलों को शामिल करेंगे, असलाम आलेकुम, असलाम आलेकुम रहमतुल्लाह, अरा ख्याल है कि लॉंग डिस्टिंस कॉल है, जो कि सही तरह से थ्रू नहीं हो पा रही, यह फिर हमें आपक अगर आप हमें सुन रहे हैं, फ्रू टेलिवीजन के तो हम बड़ी माज़द खाँ हैं, हमागा कॉल आपकी एकसेप्ट कर रहे हैं, अगर हमें आवाज नहीं आ रही है, आप एक मरतबा और कोशिश कर लिजिए कि शायद आपकी कॉल थ्रू हो जाए, तो यह यह वो तमाम यह वो बेसिक जो मैं पूछ रहा ता गबला से, एक आदी मुबतला होगे तो वो क्या करे, क्या करे, और कह दो कि दूए मुबतला क्यों हो जाओं, हूँ क्यों जाओ मुगे एक चीज दिन ने बता दी कि कि यह अगर नहीं करना है तो छंहें और मैं उनके साइंटिटिफि इसे रुकने के हुकम दिया है हम वो करते हैं और जो हमें करने हुकम दिया हम वो नहीं करते किसी चीज़ के अंदर बता दिया कि इसके अंदर बुराई जादा है अच्छाई इसके अंदर फवायत कम है इसके अंदर से नुक्सानाद जादा है तो ये ये ना करो इसके अंदर जो है वो अच्छाइएं ये अच्छाइएं हैं ये काम करो हम खुद अपने को मुपतला अमरास करते हैं हम खुद इन चीज़ों के करीब जाते हैं दुश्मन पहले भी दुश्मन था दुश्मन आज भी दुश्मन है दुश्मन कल भी दुश्मन रहेगा शैतान इबलीज शुरू से था हर दौर में रहा और आएंदा आने वाले दौर में जब तक खुदा ने उसको हयात दी वो रहेगा अब ये के हम ये सोचें के नहीं वो ये काम कर रहे हैं तो हम सम्म उपतला को नहीं भैका हूँगा तौर के दिया है वो खुद भी कह चुगा है कॉलर को शामिल करेंगा स्सलाम अलेकूं रहमतल्ला बारिम सलाम अब आपकी कॉल थूरू है खुश्मन दी फरमाईए तो कि यह बहुत बहुत मैंने इस्टे पर दी काल दिया ने दौर और ने महाद ठीकिन ने दौर तो समझे आती है मुझे विए इस बात बहुत सारे बहुत सारे महाद है यह साइंटिफिक्ली भी हम पर हमला हो रहा है हमें मुक्तलिफ खुराकों के जरिये से हमारे अजहान को प्रोग्रांदा करने कोशिश की जा रही है फिर इस गतल गारत गरी तो सामने से हो रही है फिर असिये के जो है वो एक माशी बहरान में मुटलकिया वा जितने भी चीज़ें इसे महाज़ हैं ताकि चारों तरफ से अटेक करके तबाख किया जाएं आपने ब के जाएं रही हैं आपने बिल्कुत से इससरा महाज कुले जारहे हैं और सबसे एह महाज जो खुला है वो हम लोगों कर दखला है बूसको महाज में तो ऐसा लगता है सब रो लोग जो पी शामिल हैं लेकिन उनपर परदा डाल जाल लाता है अब आपने विक जफर सना होग तो जो मौलाना फक्रे गए थे अभी मैंने देखा कुछ दिन पहले वो आया था किसी एंकर वो मौलाना अजीज जो है उनका इंटर्वी जा रहा था तो उसने कहा उसने पूछा कि आपकी चालीम कितनी है तो मौलाना ने कहा है मेरी चालीम सिर्फ दो सिलास कर दो पढ़िए जिंदे और हम हम उनको ने सकतनी हम कर रहा है है उनको कितना अदर की का आऴ थे हैं पांच हजारा और हमाती हैं, जो हम बच्चे हैं, वो पड़ती हैं, हम उनको तालिम दे रहे हैं, कि लिए भाना इसका कॉं करता है, अब इसका वो जामी दे पाए है, और तक्रेमान वो उसे बताए कि लाक रुपे जो है, रशकर जाहिले भो रहे हैं, तो यह हमत, हुमत, कोई बात नजर लिया ली, जबकर कीवी पे फूर फूर के से बाते बताए जारी हैं, घर्स बता रहे हैं, सब कुछ बता रहे हैं, यह भी महाद है, और यह महाद कैसे ख़तम कि रहा सकता हैं, यकिनां कोई एक वर्ड तो निकला हो सकता है, इस महाद को ख़तम करने के लिए, तो जिम्मेदारी होती है, प्रियासत की जिम्मेदारी को गुमर की होती है, कि वो उनको देखे, वो जो काम करें, उसको ख़तम करने के कोशिश करें, अब नहीं करेंगे, तो इस तरह से यह महाद तो चलते रहेंगे, और पाता बंब्या, और जादा होगा, एक कौन है, मौ कल के दिजिर, अ.वाज का जो जो शर्ञारे को लुखता है, वो आज का दोर उससे बेधर होने चाहिए, लेकिन बसक्षिमति यह है, बहुत शज्डद साहे। कि हमारा कर का दौर बहुत अच्छा था और आज़ का दौर अजीब और वाली बहुते चले आ रहे हैं और हर वक्त खौफ होता है कि कल कर और नय महाद नहीं किल जाए है अग्यकत में आपने बिल्कु चाह यह चाह यह महाद इतने कुल गए हैं कि हम पिस किस के से अपने महाद ओका को बच सकते हैं ये फिर मैं ये क्राहूंगा कि जाए नहीं जुए हैं कि ही यए हुखुमत एवक्त ही होती है और इसक jeunes आपका दिरने पाता है कि मेहर शकूर कर बाता है औरunto क्रें जो वख साब जी सिराजदीन बोरों जी सिराजदीन मुगल नौटिंगम से सिराजदीन मुगल साथ नौटिंगम से खुशाम दीद फरमाईए जी जी मैं समझता हूँ बहुत एहम टापिक के उपर आपने गुफ्तिको शुरू की हुई है मैं समझता हूँ कि हर दोर के कुछ तकावे होते हैं जैसे आप देखें कि अगर आप कमरा इम्तिहान के अंदर बैठे हों और फिजिक्स का परचा हो आप कमरा इम्तिहान में फिजिक्स की बजाए कैमिस्टरी के तीन घंटे जवाबाब देते रहें तो आपको कोई नमबर नहीं मिलेंगे क्योंकि उन तीन घंटों का तकावा ये था कि फिजिक्स के सवालात हैं और फिजिक्स के भी जवाबाब दिये जाएं मैं समझता हूँ कि आज के इस दोर का सबसे एहन तकावाब ये है कि उम्म्म आ आलम इस्कावाब में तमाम अखतलाफात गो हैं इखतलाफात को गन्याद बनाकर इंतशार ना पहलाया जाए बल्के आलम इस दोर का इस वक्त तकावा ये है कि पुरी उम्म्म्म के अंदर इत्तिछाद और इत्तिफाक होना चाहीए वरना ये इसी तरह हालात आज आप देखें कि तक्रीबं दो बिलियन मुसल्मानों की आबादी है दुन्या के ओपर तक्रीबं दो बिलियन और मुल्क भी तक्रीबं साथ एक सथ इस्लामिक मुल्क है या मुल्क ऐसे जिनके सरवरा जो है वो मुसल्मान है और पैसा इतना है मुसल्मानों के पास कि किसी जमाने में एक आम आदमी के पास इतना पैसा है कि किसी जमाने में बादशाहों के पास इतना पैसा नहीं होता था यानि आबादी भी हमारी सबसे ज्यादा बहुत ज्यादा आबादी बहुत ज्यादा मुलक ऐसा भी हमारे पास बे इंतहा लेकिन जितना आज मुसल्मान दुनिया पर पूरे आलम इसलाम में जितना मुसल्मान आज बेबस लावारिस परेशान है काईनात की तारीख में मुसल ये सबसे एहम पकाज़ा ये है कि खुड़ात तमम इखिलाफाद को बुलाकर इखिलाफाद को इंतशार न पहला आ जाए है कोई nasa काज़ अछिए है, ये मेरे और ख्यालात मुख्तिलिफ हो सकते हैं, आपके ख्यालात मुख्तिलिफ हो सकतें लेकिन इखतलाफात को बन्याद बनाकर इन्टिशारा नपहलाए जाए और आलम İslam की सबसे इस दोर का एहन पताद़ ये है तमाम इखतलाफात को गणा कर इत्फाक और इत्हात पादा किया जाए बहुत देने का बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत अच्छी बात की आप है अलेकुम असलाम और रहमत ल्लाही वबरकातों स्राजुद्दीन मुगल साथ बहुत खुब सुर्थ गुफ्तगो आपने नौटिंगम से फरमाई और बिल्कुम तकासा भी यही है के कंदे से कंदा मिलाकर और बिल्कुम लेक दूसरे के साथ बहुम मुटहिद होकर आगे बढ़ा जाए और दुश्मन की तमाम साज़िशों को नाकाम बनाया जाए मगर फिर हमारे पास कसौटी वही रहेगी कुरान और एहल बैत जो नबी करीम स्वालाई वाली वाली वसल्म हमाई छोड़ गए और हमें इस चीज़ की तालीम दे गए कि इन दोनों को मजबूती से पकड़ के रखना अगर तुमने ये खुदा की मरसी को मजबूती से थाम के रखा तो तुम कभी गमराह नहीं होगे और होजे कौसर तक मुझतक जो होजे कौसर तक ठो जाओगे तो हमने देखना है कि कुर 1700 ने जो के नबीयों के माबूस होने का सलस्ला बताता है कि आख तकिय निये अम्बिया को माबूस किया गया पेश एंबिया यही है कि लोगों की इसला की जाए और उनके ताने और ये तमाम चीजों को बरदाश की जाए अबिया भी ऐसे करते थे तो यह हमारे पास कसोटी मौजूद है तालिमात परवर्दिगार की तरफ से मौजूद है गुरान करीम मौजूद है अगर हम उस पर इहतियात करेंगे क हम उसको समराइज करते हैं तमाम मौजूद को जो किमिला ने भी की जो जो नए मौजूद को ले अभी इससे और आगे खुलेंगे जो के जो जो तरकी जमाना करता रहेगा और खुलता रहेंगे तो इसे खौफज़दा होने की बिल्कुल जरूद नहीं है हमें अपने चे लेके जाना चाहता हूं क्योंकि उस वक्त सिविलाइजेशन का अरूज हमारा था उस वक्त सब जो है वो अन्सिविलाइज थे एक दूसरे को गतल और गारत कर रहे थे मजब के नाम पर गतल होना था इसलाम सिविलाइज था मैं तो मैं सौ साल नहीं चोड़ दो साल की लेकर जाता हूं वहां से शुरू करो तुम ने उनका तरीखा क्यों अपना लिया जो के मजबों की बुनियाद पर जो के मुक्तलिफ गुरूं की बुनियाद पर मुक्तलिफ शक्लों में लड़ लए थे हमें सदर इसलाम से अपनी तालिमात लेकर आगे बढ़ना अच्छा मौमद अफजाल साब बहुत आवाज आपकी सब बास दफ़ा मिल जाती है जा फर्माईए वह कोई बात नहीं है अच्छादी बात यह एरी के मुसल्मान दूसरों कहते हैं जो सीधे राजसे पर चलता है मेनद करता है अच्छे काम करता है लारसूल को याद करता ह एली तो यह दो होता ना उसके किदार के मताबर के उसे मुसल्मान कहते हैं अच्छा आप कोई चोर करे या कोई कतल करे उसे तो चोर कहते हैं कातल कहते हैं लुटेरा कहते हैं उसे मुसल्मान तो नहीं कहते हैं उसके साथ मुसल्मान कैसे इत्फ़ा करे या दाद करें बहु से बिलकुल सही हमने अपना हाग अदा कर दी हैं अब पाक हो गया यह मारे लिए हैं जोे बाद व्यामर र्यजार बड़ादि थिया कि है का उन्होंने मौलिव्य का जिकर कि अब दुन लंगर विसाते के लिए मतलब एक ऐसा है से इसके लिए मैं पार अलफाज नहीं है मतलब मैं ढूंट रहा हूँ मुझे अलफाज नहीं मैं लशकर जहलियत घुम रहा है ना एक लशकर है लशकर के लशकर घुम रहा है जो हलाके जो के चाहते हैं कि वो कुछ चिखाएं तो अजीब अजीब سر تسلیم خم کیجئے बिल्कुल बिल्कुल चौकटे अबुतराब पे देखे हमने दीन इसलाम क्या है जो तुमको तुम्हारा रसूल दे वाले लो इसे रोके रुक जाओ अब जो रसूल दे रहे हैं उदर से मूँ फेर के आप चले जा रहे हैं और रुहा रुकने को आप तयार नहीं यह सारे मामलाथ है पहले चौकटे अबुतराब पे जबी अपनी पेशानी को खम करना पड़ेगा जानु एदब तह करने पड़ेंगे तो इल्म आना शुरू होगा जब इल्म आना शुरू होगा तो तहारत नफस पैदा होगी तस्कीय नफस होगा तहारत नफस पैदा होगी परवर्दिगार का नूर कल्ब में चमकेगा तो रहें खुलेंगी तो वाइरिसस से निजात मिलेंगी वरना खुद एक वाइरिस बने गूम रहें और कलमा पड़ लेने से इसमें क्या फर्क बड़ेगा जब तक सिलसले जो है वो जुदा रहेगा जब तक सिलसले की डूर मिल नहीं जाती जब आप नमबर मिलाते हैं फून का तब बेल जाती है और ना आप फून को हवा में गुमाए जाएं कोई नहीं आएगी बेल छे लाग नमबर सेफ होते हैं आपके परस नहीं आएगी बेल जब तक आप स्पैसिफाई जाके वो नमबर सहीं भी मिलाएंगे कोड़ बड़ के साथ तो चौकटे अबुतराब पे जिस दिन ये मिल्लत आ जाएगी फिर ये जितने भी है ने ये फंटेमेंटल वैक्सीन और ये सब ये सब फारिक खतब फिरिश उस वकट तक ये वैक्सीने लगती रहेंगी और वो खार चड़ते रहेंगे ये जब होता रहेगा जब तक इस चौकट से राब्ता उम्मत का मनखता है गदीर वाली रास्ते पे उस पकी सड़क पे जो के एक सवा एक लाक हाजियों ने वहाँ पर एहद किया था उस पकी सड़क पे जब तक आप गाड़ी नहीं दोड़ाएंगे आप नहीं मिल पाएंगे उन्हा कच्चे में आप खजूरे बाटे जाएं और अलब दो लिल्ला कहे जाएं कोई फर्ख ने पड़े गा वाल्ला कोई फर्ख ने पड़े गा ये था सारा बारा जिन लोगों ने प्रोग्राम्स में कॉलें की हमारे टिबला अब्दिलों सायन मुसावी साब की शुकर गुजार है और उसके अलावा जिन कॉलर्स ने हिस्सा लिया फून कॉल्स की सब ही के हम शुकर गुजार है कि मुखतलिफ जहतों के साथ उनों ने जो है पर प्रोग्राम को चार्जान लगाते हैं गुफ्तू करते हैं दिल की भडास निकालते हैं पिल्कुल यूगा प्लेट फॉर्म है हमेशा उनके लिए आवादा रहता है कि मुआ है और अपने मन की बात यहां पर करें नए पॉइंट समें मिलते हैं समझने के लिए उनके ओपर खौर और खौस किया जाता है लुफ्त पारफ उंथा है पिर इसी तरह से जो हम आगे बर्दी है और आया मा जो तखली पाती है ø process कुछ नहें ने नहीं नहींन बातों पर गौर किया हूथा हमारे नाजरेन की kaloós शाम酒 करने से यह फाईदा होता है कि हम जो points मिस्ट करकर हुटे हैं, हम उन points पर भी गौख कर सकते हैं और हमेशा जो वाइरिसे की बात होती है, किस तरह से control करते हैं, दिमाग और किस तरह से, god gene को वो तो कुशिशी कीजी अपने डिलों दिमाग को मुहबत मुहमद वाले तो मुहम्मद से भर लीजिए प्लाग को प्लाग को ठाइब नहीं, आपका रूवलाओ को देखना प्लाग कर दोड़ा है.